हिंदु धर्म में गोत्र वर्गिकरण की वह प्रणाली है जो किसी व्यक्ति के वंश और पारिवारिक संबंद की पैचान करने में मदद करती है गोत्र की अवधारणा बहर विवाग के सिध्धान्त पर आधारित है जो एक ही गोत्र से सम्मंदित व्यक्तियों के बीच विवाग पर रोक लगाता है यह विचार हमारे जीन्स की विविधता के आधारना पर आधारित है क्योंकि माना जाता है कि समान जीन्स वाले व्यक्तियों के बीच विभा से जेनेटिक बिमारी और डिसॉर्डर्स की संभावना बढ़ जाती है वैदिक ग्रंथों के अनुसार साथ प्रार्थमिक गोत्र हैं अर्थात, भ्रिगू, विश्वमित्र, कश्यप, अत्री, वशिष्ट, गौत्म और भरदवाज इन में से प्रत्येक गोत्र को उनकी वन्शावली और वन्शावली के आधार पर कई उप गोत्रों में विभाजित किया जाता है हिंदु विभारिती रिवाजों में गोत्र का महत्व कुंडली मिलान की प्रथा में दिखाई पड़ता है कोनी की प्रक्रिया से पहले दुला और दुलहन के गोत्र की जांच की जाती है ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि वे एक ही वन्श से सम्बंद नहीं रखते हैं ऐसा माना जाता है कि यह प्रथा पती-पत्नी के बीच जेनेटिक विविदिता और अनुकूलता सुनिश्चित करती है